So hey everyone, this is Sakina Ali और कैसे बच्चा पार्टी आप सभी लोग। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले carbon and its compound के एक नेक्स्ट पार्ट पर, जिसमें हम लोग सीखेंगे chemical properties of carbon and compound. वैसे तो ऑलरेडी हम लोग ने चार रिएक्शन स्टडी कर रखी है, बट हमारी दो कुछ चीजें ऐसी थी जो कि बाकी थी इन चीजों में। सबसे पहली चीज है उसमें ethanol and the second one is ethanoic acid. तो चलिए देखते हैं कि Ethanol के क्या-क्या रिएक्शंस करवाते हैं हम लोग, उसका नाम क्या होता है, मतलब केमिकल फॉर्मूला हम लोग क्या लिखते हैं, and what about ethanoic acid. So let's begin. So अगर मैं बात करूं Ethanol की, तो Ethanol के सबसे पहले हम लोग ग्रुप देख लेते हैं कि ये कौन से ग्रुप में लाइज करता है, किस ग्रुप में इसको रखा गया है। तो यार ये अल्कोहल फैमिली का एक मेंबर होता है जो कि होता है हमारा Ethanol, ठीक है। मॉलिक्यूलर फॉर्मूले की बात करूं मैं तो इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है C two H five O H, ठीक है। तो इसको कुछ इस तरीके से भी हम लोग लिख सकते हैं, like C H three, C H two और ओ एच, और इसको कंबाइनली इस तरीके से हम लोग का लिखा जाता है। अगर मैं बात करूं इसके नेचर की, तो इसका नेचर कैसा है, तो यार इसका नेचर हमेशा न्यूट्रल होता है, ना ही ये एसिडिक है और ना ही ये बेसिक कैरेक्टर शो करता है। It shows always neutral, ठीक है। तो ये हमेशा न्यूट्रल है। तो चलिए देखते हैं कि जब मैंने इसको रिएक्ट करवाया सोडियम के साथ, किसको, Ethanol को, जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है C two H five O H, तो क्या होता है। ये मैंने यहाँ लिया एक सोडियम जिसको मैंने रिएक्ट करवाया C H three C H two O H, मतलब कंबाइनली इसको C two H five O H बोल सकते हैं। तब मुझे यहाँ मिल रहा है सोडियम इथॉक्साइड। अब तुम लोग को इसको ना रटने की जरूरत ना पड़े तो मैं तुम लोग को सिखा देती हूँ कि इसको इस रिएक्शन का प्रोडक्ट कैसे बनाए। सिंपली बच्चा कुछ भी नहीं हुआ है इसमें, ये वाला H ना रिमूव हो गया है, ये H remove होके अलग हो चुका है और इसकी जगह पर ये Na आ चुका है, ठीक है। तो तुम पूरी रिएक्शन इस तरीके से हो गई है तुम्हारी C H three C H two O minus N A plus. देखो सिर्फ ये वाला H नहीं दिख रहा है तुम्हें इस रिएक्शन में, बाकी सभी चीजें यहाँ तुम्हें नजर आ रही है। और यहाँ H2 बाहर निकल गया है, मतलब हाइड्रोजन गैस हमारी रिमूव हो चुकी है, बाकी सभी चीजें एज it is है। और जो प्रोडक्ट होता है हमारा जहाँ Na plus हो जाता है तो इसको बोलते हैं हम लोग सोडियम एथॉक्साइड। इस रिएक्शन का नाम होता है, इस मतलब प्रोडक्ट का नाम होता है सोडियम एथॉक्साइड, ठीक है। अब इसको अगर देखते हैं कि मैं इसको एक अलग तरीके से वापस से कराऊं, क्या करना है। अब मैंने क्या करा, Ethanol को सिर्फ और सिर्फ एक एसिड के साथ रिएक्ट करवा दिया। अब एसिड का नाम तो सल्फ्यूरिक एसिड, जिसको हम लोग बोलते हैं एच टू एस ओ फोर। तो ये सल्फ्यूरिक एसिड के साथ अगर रिएक्ट करवाया मैंने, कितने टेम्परेचर पे दीदी, तो 443 केल्विन पर अगर हम लोग इसको हीट कर रहे हैं तब क्या हो रहा है, तो Ethanol क्या हो जाएगा हमारा, इथीन में यहाँ कन्वर्ट हो जाता है। तो समटाइम्स तुमसे बोर्ड्स में ऐसा क्वेश्चन कर लेते हैं कि मतलब राइट रिएक्शन जिसमें Ethanol इथीन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो तुम लोग को ये याद होना चाहिए कि मुझे सिर्फ और सिर्फ Ethanol लिखना है, उसको सल्फ्यूरिक एसिड के साथ जब मैं रिएक्ट करवाऊंगी at the temperature of 443 kelvin तो वो इथीन में कन्वर्ट हो जाएगा, साथ ही साथ उसे एच टू ओ निकल रहा होगा, that means water उसमें से निकल रहा होगा।
अब यार इसको भी तुम लोग को अगेन रटना नहीं है, मैं बताती हूँ क्या कैसे हुआ। तो यार देखो ये बस कुछ नहीं, इसमें डबल बॉन्ड आ जाएगा, इथीन है तो तुम लोग को पता है, और एच टू ओ को तुम लोग को अलग कर देना है। तो इतनी सी चीज तुम लोग को सिर्फ और सिर्फ याद रखने की जरूरत है। अब now let's talk about ethanoic acid. So ethanoic acid की बात करें तो सबसे पहले इसमें भी देख लेते हैं कि कौन से ग्रुप से बिलोंग कर रहा है। अगेन फिर इसमें हम लोग को देखना पड़ेगा कि इसका मतलब केमिकल फॉर्मूला क्या है और फिर इसका नेचर कैसा है, ठीक है। सबसे पहले ग्रुप की बात करते हैं तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड फैमिली से ये बिलोंग करता है। नेचर की बात करूं तो भाई साहब ये होते हैं कुछ हमारे एसिडिक नेचर के, ठीक है। वो कैसा था हमारे Ethanol बेचारा सीधा साधा था, न्यूट्रल सा था, ठीक है ना, तो उसको एसिड से मतलब था ना ही बेस से मतलब था, पर इसको तो मतलब है एसिड से, तो इनका नेचर कैसा है, एसिडिक नेचर है, ठीक है। मॉलिक्यूलर फार्मूला की बात करूं Ethanoic Acid की तो तुम लोग ये समझो यार कार्बोक्सिलिक एसिड है, मतलब तुम लोग को दिमाग में ना तुम लोग विजुअलाइज करते हुए चला करो। दीदी ने बोला कार्बोक्सिलिक एसिड है तो दीदी ने फंक्शनल ग्रुप पढ़ाया था, तो उसके सफिक्स में हम लोग का क्या लगता था जब भी कार्बोक्सिलिक एसिड आता था, जल्दी से बताओ। So let me know in the comment section कि क्या आता था। आता था यार सी ओ ओ एच, कुछ इस तरीके से आता था, याद आ गया, करेक्ट। सो सी ओ ओ एच तो आएगा ही आएगा। अब बात करते कि इसके आगे कुछ आएगा, तो यस आएगा, Ethanoic Acid है तो C H three C O O H, तो ये फॉर्मूला होता है हमारे Ethanoic Acid का। अब अगर इसकी रिएक्शंस की बात करें तो इसकी रिएक्शन कैसी होगी, तो सबसे पहले मैंने एक रिएक्शन इसकी करवाई जिसमें मैंने Ethanol लिया है। Ethanol को मैंने क्या करा, Ethanoic Acid के साथ मैंने रिएक्ट करवा दिया, वही Ethanol जो हम लोग लास्ट स्लाइड में पढ़ के आ रहे हैं, ठीक है, हाँ हाँ वही C two H five O H को अगर मैं Ethanoic Acid के साथ रिएक्ट करवा रही हूँ, जिसका हमारा मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है C H three C O O H. अब यार इसको रिएक्ट करवा रहे हैं in the presence of sulphuric acid, मतलब एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में। तो मेरे पास यहाँ क्या होता है, यहाँ मुझे मिल जाता है इथाइल इथेनोएट, मतलब ईस्टर मिल जाता है, and this reaction is called esterification reaction, ठीक है। समटाइम्स ये नाम से ही आती है, तो तुम लोग को इस रिएक्शन को 110% अच्छे तरीके से लर्न करना है, बिकॉज ये समटाइम्स क्या एवरी टाइम यार बहुत ज्यादा ना, मतलब 95% चांस होते हैं इसका बोर्ड्स में आने का। अब मैं बताती हूँ कि तुम लोग को वापस से अगेन रट्टाफिकेशन ना करना पड़े तो तुम लोग कैसे याद कर सकते हो उसको। सी टू एच फाइव और C H three C O H. अब क्या हो रहा होगा, सिंपल सी बात है, रिएक्शन में हो क्या रहा है, इस एच को धक्का मारा जा रहा है, ठीक है, ये पूरा कंपाउंड आएगा, ठीक है, ये एच को धक्का मारा जा रहा है और इसकी जगह ये फिट हो जाएगा सी टू एच फाइव। कुछ नहीं हो रहा है, देखो हमने C two H five O H के साथ रिएक्ट करवा दिया है हमने C H three C O O H को। अब प्रोडक्ट में बेटू हमेशा क्या आता है, ये एच भी चला जाएगा और ये ओ एच भी, तो ये लोग ये क्या करेंगे, ये एच टू ओ बना लेंगे, ठीक है, बेचारे भोले भाले एच टू बना लिए।
यहाँ क्या आ जाएगा C H three C O O और सी टू एच फाइव, इस तरीके से ये पूरा प्रोडक्ट बन रहा होगा। तो यहाँ से एक एच गया, यहाँ से एक एच और एक ये ओ, तो ये क्या हो जाएगा एच टू ओ यहाँ बन रहा होता है, ठीक है। तो कुछ नहीं, ऐसा ही करा है, थोड़े से टिपिकल तरीके से लिख दिया है, टिपिकल नहीं, बड़ा आसान सा होता है। सी एच थ्री लिखा है, सी लिखा है, उसके ऊपर डबल बॉन्ड ओ है और एक बॉन्ड साइड में है, राइट में, ठीक है, और सी टू एच फाइव। तो ये ईस्टरिफिकेशन होता है। अब ईस्टर, यार पूरे ही चैप्टर में कहीं भी तुम लोग को ईस्टर का नाम सुनने को मिले ना, तो ईस्टर कैसा होता है, स्वीट स्मेलिंग होता है, स्वीट मतलब मीठा, स्वीट स्मेलिंग होता है, ठीक है। यार तुम लोग ने ईस्टर को बहुत सी जगह देखा है, खाया भी है, कहाँ खाया है? हम लोग बर्थडे पार्टीज में जितने केक लाते हैं उसके केक में हर में फ्लेवर होता है और फ्लेवर में अलग-अलग हमें खुशबू आ रही होती है। ईस्टर कैसे यूज करते हैं? स्वीट स्मेलिंग की तरह और किसी भी फ्लेवर की तरह यूज किया जाता है। तुमने शादी पार्टियों में क्या करा होगा कि एक कस्टर्ड आता है, कस्टर्ड खाया होगा यार, वो जो हाँ वही मीठा मीठा थोड़ा सा लगता है वही कस्टर्ड, उसमें बहुत सारे फ्लेवर्स आते हैं लिटरली, मतलब रोज आता है, मैंगो आता है उसमें, लेवेंडर आता है और बहुत सारे अलग-अलग फ्लेवर्स आते हैं यार खाने पीने के, रबड़ी आता है ना, ऑल पता नहीं कौन कौन सा, अब तुम्हारा मन चलने लग गया होगा इतनी सारी चीजें सुन के। तो यहाँ वहाँ क्या होता है, किसी भी फ्लेवर को लाने में ईस्टर का हाथ होता है, बिकॉज वो स्वीट स्मेलिंग करता है और उस फ्लेवर का पर्टिकुलर अंदाज हमें उस चीज में, डिश में ला देता है। तो ईस्टर बहुत ही प्यारी चीज होती है और पूरी ओवरऑल रिएक्शन को हम एस्टेरिफिकेशन बोलते हैं। नाउ नेक्स्ट रिएक्शन, इस ईस्टर को हमने नीचे ले आया है, ठीक है, वही जो मैंने फॉर्मूला लिखा था C H three C O O C two H five, ये पूरा फॉर्मूला लिखा है। अब in the presence of N A O H, ठीक है, अब क्या बन रहा होगा यार, कुछ नहीं, दुखद कहानी है। यहाँ से अब सी टू एच फाइव को डिफ्यूम करके हम लोग भगा देंगे और इसकी जगह ले लेगा हमारा एन ए, ठीक है, सोडियम। तो अब क्या हो जाएगा हमारे पास C H three C O O N A, ठीक है। अब यहाँ से ये सी टू एच फाइव निकला और ये इसका ओ एच बाकी था, तो ये क्या करेंगे, ये C two H five O H इस तरीके से ये बन जाए। देखो ये और ये सेम है, एकदम एग्जैक्टली ट्विंस है, हाँ है दीदी, बस यार इतनी सी आसान सी रिएक्शन है। और इस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं सेपोनिफिकेशन रिएक्शन। ये अगेन नाम से आती है बच्चा बाटी। तो यार इसमें जो हमारा ये कंपाउंड है ना C H three C O O N, ये हमारा बनता है सोप, या करेक्ट, वो वाला सोप जिसमें हम लोग नहाने में यूज करते हैं, वही वाला सोप। यार साइंस हमें सब कुछ सिखा देता है। हम लोग ने फर्स्ट वीडियो में देखा था केमिकल एंड फिजिकल चेंज, जिसमें हमने खाना बनाना भी सीख लिया था कि यार खाना बनाना कौन सी चेंज होता है, ठीक है। लास्ट लास्ट तक आते आते तक दीदी ने तो ये सिखा दिया कि कपड़े धोने कैसे होते हैं, नहाना कैसे होता है, तो ये सोप के थ्रू ये सारी चीजें होता है, ठीक है। अब तुम लोग को बोर्ड्स में क्वेश्चन कैसा आता है तो मैं बता दूं, समटाइम्स क्वेश्चन ऐसा आता है, पांच नंबर का क्वेश्चन आता है, राइट एनी थ्री या राइट एनी फाइव छह तुम लोगों के पास नाम होंगे, सिक्स नाम होंगे नेम से, ठीक है। लाइक स्टेरिफिकेशन रिएक्शन लिखकर बताओ, सेपोनिफिकेशन रिएक्शन लिखकर बताओ, एडिशन रिएक्शन लिखकर बताओ, substitution reaction, oxidation reaction, hydrogenation reaction, इस टाइप से तुम्हारे पास नाम आते हैं, ठीक है। तो सिक्स ऑप्शंस होते हैं, उसमें से तुम्हें कोई भी पांच ऑप्शंस लिखना होता है। तो प्लीज यार जो ऐसे नेमिंग रिएक्शन होती है ना, जो मतलब पर्टिकुलर नेम से आती है, उन लोगों को ना एक पर्टिकुलर चार्ट पे लिख लो, या फिर मैं किसी वीडियो में तुम्हारे पास एक नेमिंग रिएक्शन की पर्टिकुलर वीडियो लाऊंगी तो उसको तुम लोग बहुत अच्छे तरीके से करके जाना, बिकॉज बोर्ड्स में हमेशा उसी टाइप से क्वेश्चन आते हैं। तो यार यहाँ हुआ हमारा ethanol और Ethanoic Acid वाला फॉर्मूला और सारे कॉन्सेप्ट यहाँ खत्म होते हैं और यहीं खत्म होता है हमारा chemical properties of, uh, carbon compound. तो that's all for today's video. I hope तुम लोग को वीडियो बहुत अच्छा लगा हो, बहुत हेल्पफुल रहा हो तुम सभी लोगों के लिए। एक प्यारा सा कमेंट छोड़ देना कि कैसा लगा आप सभी लोगों को वीडियो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके जाना, बिकॉज इसी तरीके से मिलती हूँ मैं नेक्स्ट अपकमिंग वीडियोस में। And this is your educator Sakina Ali signing off.